जय मां काली। Bhakti_Parivaar के सभी श्रोतागणों का हार्दिक अभिनंदन। आजकल सोशल मीडिया पर बहुत चर्चा है कि श्री कृष्ण श्री राधा जी को गर्लफ्रेंड मानते थे, फिर वे पूजनीय कैसे हुए? सबसे पहले तो उन लोगों पर आश्चर्य होता है जो भगवान के ऊपर उंगली उठाने की जरूरत करते हैं और उनका मजाक उड़ाकर हंसते रहते हैं। या तो वे जानते नहीं कि ईश्वर किस दिव्य परमात्मा का नाम है, या वे नहीं जानते कि सच्ची भक्ति किसे कहते हैं। बहरहाल आज की इस वीडियो में हम यह जान लेते हैं कि श्री कृष्ण राधा जी को इतना महत्व क्यों देते हैं। पहले मनवंतर में एक प्राची मोही नाम का राजा रहता था। वह भगवान विष्णु का बहुत बड़ा भक्त था। उसने अपने नगर में उनका भव्य मंदिर बनवाया और नित्य प्रति विधि विधान से उनकी पूजा किया करता था। उसी नगर में एक अति सुंदर स्त्री भी रहती थी। वह भगवान विष्णु के मंदिर में बड़े प्रेम से उनकी मूर्ति के समक्ष नृत्य किया करती थी। उसकी एक ही लालसा रहती थी कि वह भगवान की बाहों में बाहें डालकर नृत्य करे। एक दिन उसने अपना सारा धन गरीबों में बांट दिया और मंदिर में जाकर भगवान के प्रेम में विवल होकर खूब नाची और घंटों नाचती रही तथा नाचते नाचते भूमि पर गिरकर उसने अपने प्राण त्याग दिए। तब यम के दूत उसे विमान पर बिठाकर स्वर्गलोक को ले गए। वहां पहुंचकर वह चंद्रकीर्ति नाम की अति सुंदर एवं लावण्यमयी देवांगना बनी। उस रूप को पाकर भी वह बार बार अपने सौंदर्य को निहारती रहती और सोचती रहती कि मुझ जैसी सुंदर यौवना के पति केवल श्री कृष्ण ही हो सकते हैं, अन्य कोई भी मेरे लायक नहीं है। ऐसा सोचकर वह फिर से नृत्य करने लगी। समय बीतने पर राक्षस देवताओं को तंग करने लगे। तब सभी देवता भयभीत होकर ब्रह्मा जी के पास गए। ब्रह्मा जी ने उन्हें सांत्वना देते हुए कहा कि अतिशीघ्र द्वापर युग में भगवान विष्णु नंद गोप के यहाँ कृष्ण के रूप में अवतरित होंगे। तुम सभी देवता एवं देवांगनाएं गोप और गोपियों के रूप में वहां जाओ। तब चंद्रकीर्ति बोली, हे ब्रह्मदेव, मेरी पूर्व जन्म की इच्छा थी कि मैं अपने इष्ट देव के साथ नृत्य करूं। कृपया बताएं कि मेरा मनोरथ कैसे सिद्ध होगा। तब ब्रह्मा जी बोले, तुम जाकर नंदगांव में वृषभानु नामक गोप के यहाँ जन्म लो। वहां तुम्हारी भेंट श्री कृष्ण से होगी। सब गोपियों में सबसे अधिक तुम ही उन्हें प्रिय होंगी। वे रासोत्सव में तुम्हारे साथ नृत्य करेंगे।
इस तरह हमने जाना कि भगवान श्री कृष्ण राधा जी को इतना महत्व क्यों देते हैं। ईश्वर हैं ही इतने दयालु कि वे अपने भक्त की न केवल सहायता करते हैं, अपितु उसे अपने बराबर स्थान देकर पूरी दुनिया में उसे पूजनीय बना देते हैं। पुराणों में अनेक ऐसे उदाहरण देखने को मिलते हैं। उदाहरण के लिए भक्त माधव व भक्त पुंडरीकाक्ष से प्रसन्न होकर उन्हें पूजनीय बनाने के लिए श्री कृष्ण ने अपने आप को माधव और पुंडरीकाक्ष का नाम दिया। यही नहीं, केशी दैत्य को जब उन्होंने मारा तो न केवल उसे मोक्ष दिया, बल्कि उसके नाम से वे केशव कहलाने लगे तथा उन्होंने ही घटोत्कच के पुत्र बर्बरीक के त्याग से प्रसन्न होकर उसे खाटू श्याम का नाम दिया और उसे पूजनीय बना दिया। परंतु इस संसार की मानसिकता सुधरनी बहुत कठिन है। इसमें रहने वाले लोग भक्त माधव, भक्त पुंडरीकाक्ष व खाटू श्याम को भगवान का बॉयफ्रेंड नहीं कहेंगे, परंतु राधा जी को गर्लफ्रेंड जरूर बताएंगे और भक्त मीरा को जहर जरूर देंगे। स्त्रियों के पति उनकी सोच है ही ऐसी, चाहे वे कितने ही पवित्र क्यों न हो। अतः आज की युवा पीढ़ी को मैं संदेश देना चाहती हूँ कि वे गुमराह होकर अपने को कीचड़ में ना गिराएं और यह भी अच्छी तरह से जान लें कि श्री कृष्ण के अस्तित्व को आज तक कोई मिटा नहीं सका है। कभी कंस और दुर्योधन ने उन्हें मिटाने की बहुत कोशिश की थी, वे दोनों खुद मिट गए, परंतु श्री कृष्ण को मिटा ना सके। इसलिए सावधान हो जाइए। भगवान आप सबकी रक्षा करे। जय श्री कृष्ण, जय श्री राधे।